दोस्तों, इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को Indian Oil कॉरपोरेशन और Coal India के साथ में कुछ ऐसी कंपनीज के शेयर्स के बारे में बताने जा रहा हूं जिन्होंने यहां पे Bonus, split और डिविडेंड अनाउंस कर दिया है। मैं हूं आरुष, आप लोग देख रहे हैं FinoMedia By Aarush। आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है शक्ति पंप्स इंडिया लिमिटेड। आज के ट्रेडिंग सेशन में कंपनी का जो शेयर है हमें साढ़े तीन परसेंट की तेजी दिखाता देखने को मिला और four thousand four hundred and seventy four rupees के ऊपर में क्लोज हुआ। अगर इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो शक्ति पंप्स ने जो है यहाँ पे Bonus अनाउंस कर दिया है फाइव इस टू वन के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो यहाँ पे आपको पांच शेयर्स एज अ Bonus मिलेंगे। आपका जो एक शेयर है वो छह शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। चाहे फिर बेशक आपके पास में इस कंपनी के जितने मर्जी शेयर्स हों, आपको आपके हर एक शेयर पे पांच नए शेयर्स एज अ Bonus दिए जाएंगे। इस Bonus को देने की जो एक्स डेट रिकॉर्ड डेट है अभी फिलहाल अपकमिंग में है, उसके लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके रख सकते हैं। बाद में जैसी एक्स डेट रिकॉर्ड डेट आएगी मैं आप लोगों को इंटीमेट कर दूंगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है जे एन के इंडिया लिमिटेड। ये कंपनी का जो शेयर है आज के ट्रेडिंग सेशन में लगभग हमें चार परसेंट की तेजी दिखाता देखने को मिला और six hundred and fifty five rupees के ऊपर में क्लोज हुआ। अगर इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो जे एन के इंडिया ने जो है यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है ज़ीरो पॉइंट थ्री ज़ीरो रुपीस का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर पे केवल और केवल तीस पैसे यानी कि थर्टी पैसे का डिविडेंड दिया जाएगा। एक्चुअल में देखा जाए डिविडेंड वैल्यू काफ़ी काफ़ी ज़्यादा कम है। बाकी इसको देने की जो एक्स डेट रिकॉर्ड डेट है वो ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ अक्टूबर यानी कि इक्कीस अक्टूबर की रखी गई है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है एलेकॉन इंजीनियरिंग कंपनी लिमिटेड। आज के ट्रेडिंग सेशन में कंपनी का जो शेयर है लगभग हमें ढाई परसेंट की तेजी दिखाता देखने को मिला और सिक्स हंड्रेड एंड फोर्टी रुपीस के ऊपर में क्लोज हुआ। हाँ, एक बड़ी अपडेट और आप लोगों के साथ में शेयर कर देता हूं। अगर आप लोग चाहें तो मेरा हंड्रेड परसेंट फ्री वाला टेलीग्राम चैनल जरूर से ज्वाइन कर सकते हैं। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे आपको लिंक मिल जाएगा। यहाँ पे मैं आप लोगों को रेगुलर बेसिस पे कैश के ऊपर में स्टॉक्स पे बाइंग रिकमेंडेशन शेयर करता हूँ, शॉर्ट टर्म के लिए स्कैल्पिंग सेटअप और मिड टर्म के लिए स्विंग ट्रेडिंग सेटअप प्रोवाइड करता हूँ। अब अपने मुंह से तो अपनी क्या ही ज़्यादा तारीफ करूं, आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में मिल, लिंक मिल जाएगा, वहां से जाकर के चेकआउट कर सकते हैं। बस इतनी गारंटी मैं लेने को तैयार हूं कि ये ग्रुप आपके लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल रहने वाला है। अगर हम बात करें एलेकॉन इंजीनियरिंग के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की तो इस कंपनी ने जो है यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज कर दी है एटीन्थ ऑफ अक्टूबर को, और इस बोर्ड मीटिंग का जो पर्पस है वो डिविडेंड को लेकर के रहने वाला है। और ऑलरेडी कंपनी ने डिविडेंड को देने की जो एक्स डेट रिकॉर्ड डेट है वो एडवांस में ही अनाउंस कर दी है, जो कि ट्वेंटी एट्थ ऑफ अक्टूबर यानी कि अट्ठाईस अक्टूबर की रखी गई है। तो अठारह अक्टूबर के दिन जो भी डिविडेंड कंपनी अनाउंस करती है, अगर उसका बेनिफिट आप लोगों को चाहिए हुआ तो आपको इस कंपनी के शेयर को उसकी एक्स डेट यानी कि अट्ठाईस तारीख से पहले पहले परचेस कर लेना होगा।
अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है हर्षिल एग्रोटेक लिमिटेड। आज के ट्रेडिंग सेशन में दोबारा से एक बारी ये कंपनी का शेयर अपने दो परसेंट के अपर सर्किट पे लॉक था और एटी फाइव रुपीस के ऊपर में क्लोज हुआ। अगर इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो हर्षिल एग्रोटेक ने जो है यहाँ पे stock split अनाउंस करके रखा है वन इस टू टेन के रेशियो से, जिसका मतलब काफी सिंपल है। अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो वो टोटल में दस शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। चाहे फिर बेशक आपके पास में इस कंपनी के जितने मर्जी शेयर्स हों, आपके सभी के सभी शेयर्स यहाँ पे दस गुना हो जाएंगे। और इस stock split को देने की जो एक्स डेट रिकॉर्ड डेट है वो सेवनटीन्थ ऑफ अक्टूबर यानी कि सत्रह अक्टूबर की रखी गई है। यहाँ पे एक चीज का ध्यान रखिएगा, हर्षिल एग्रोटेक का शेयर लास्ट एक आध महीने से back to back upper circuits मार रहा है और अब तो इन्होंने यूट्यूब के ऊपर अपने एड्स भी रन करने स्टार्ट कर दिए हैं। कहीं ना कहीं रिटेल इन्वेस्टर्स को यहाँ पे बहुत बुरी तरीके से ट्रैप करा जाएगा। तो मैं आपको यही एडवाइस करूंगा, बिल्कुल भी हर्षिल एग्रोटेक के शेयर्स को बाय मत करिएगा, टोटली अवॉइड करिएगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है एनआरबी बियरिंग्स लिमिटेड। आज के ट्रेडिंग सेशन में ऑलमोस्ट ये कंपनी का शेयर हमें फ्लैट ट्रेड होता देखने को मिला। टू बी प्रिसाइज 0.25% के एक छोटे से एकदम माइनर करेक्शन के साथ में टू हंड्रेड सेवेंटी नाइन रुपीस पे क्लोज हुआ। अगर इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो एनआरबी बियरिंग्स ने जो है डिविडेंड अनाउंस कर दिया है टू पॉइंट फाइव जीरो रुपीस का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर पे ढाई रुपए यानी कि दो रुपए पचास पैसे का डिविडेंड दिया जाएगा। एक्चुअल में डिविडेंड वैल्यू काफी अच्छा है और इसको देने की जो एक्स डेट रिकॉर्ड डेट है वो सिक्सटीन्थ ऑफ अक्टूबर यानी कि सोलह अक्टूबर की रखी गई है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है Coal India लिमिटेड। आज के ट्रेडिंग सेशन में कंपनी का जो शेयर है हमें ढाई परसेंट की तेजी दिखाता देखने को मिला और फोर हंड्रेड नाइंटी टू रुपीस के ऊपर में क्लोज हुआ। अगर इस कंपनी की तरफ से आ रही एक बड़ी और एक पॉजिटिव अपडेट को मैं कवर करूं तो बेसिकली यहाँ पे जे एम फाइनेंशियल और मोतीलाल ओसवाल दो काफी जाने माने ब्रोकरेज फर्म्स हैं और I am pretty sure आपने दोनों का नाम सुना होगा, दोनों ही स्टॉक मार्केट पे भी लिस्टेड हैं, तो इसी बात से आप अंदाजा लगा सकते हैं इंडिया के अंदर में कितने ज्यादा वेल रिप्यूटेड है। अब जे एम फाइनेंशियल और मोतीलाल ओसवाल इन दोनों ने ही यहाँ पे Coal India के शेयर के ऊपर में बुलिशनेस दिखाते हुए बाइंग रिकमेंडेशन शेयर करी है। जे एम फाइनेंशियल ने टारगेट दिया है सिक्स हंड्रेड एंड वन रुपीस का और मोतीलाल ओसवाल ने टारगेट दिया है सिक्स हंड्रेड रुपीस का। लगभग फोर नाइंटी टू रुपीस से लेके सिक्स हंड्रेड रुपीस तक की एक जो रैली है, एक जो अपसाइड मोमेंटम है, वो यहाँ पे जे एम फाइनेंशियल और मोतीलाल ओसवाल दोनों ही एक्सपेक्ट करके चल रहे हैं Coal India के शेयर के ऊपर में। अब Coal India की एज ए कंपनी अगर हम बात करें, फर्स्ट ऑफ ऑल तो फंडामेंटली फाइनेंशियली कंपनी काफी स्ट्रांग है, ऊपर से एक पीएसयू यूनिट होने के चलते गवर्नमेंट का सपोर्ट और इन्वेस्टर्स का जो ट्रस्ट है वो भी कंपनी के ऊपर में भरपूर बना हुआ है। अभी फिलहाल अगर आप देखेंगे वैल्यूएशन वाइज कंपनी का शेयर काफी ज्यादा अट्रैक्टिव है और करंटली ये जो ईवी रेवोल्यूशन चल रहा है, बेसिकली ईवी व्हीकल्स के लिए ईवी चार्जर्स लगाए जा रहे हैं, इनको जनरेट करने के लिए इलेक्ट्रिसिटी कहां से आ रही है, Coal India की तरफ से ही आ रही है, because अभी भी इंडिया इतने बढ़िया लेवल पे नहीं पहुंचा कि सारी की सारी एनर्जी को जो है रिन्यूएबल एनर्जी के सोर्सेज से ले पाए, जैसे कि विंड मिल्स हो गया, सोलर पैनल्स हो गया, इनके थ्रू अभी भी काफ़ी कम एनर्जी आ रही है और मेजॉरिटी ऑफ the energy अभी भी कोल के थ्रू ही प्रोड्यूस करी जा रही है। तो कहीं ना कहीं आने वाले कुछ साल डेफिनेटली Coal India के लिए भी एक अच्छा पीरियड रहेगा। तो डेफिनेटली अगर आप लोग चाहें Coal India के शेयर पे आपकी नज़र बना के रख सकते हैं। और रही बात ये छह सौ रुपये के टारगेट की, ये आपका शॉर्ट टर्म से लेके मिड टर्म का टारगेट बनेगा। पर्सनली बताऊं तो शॉर्ट टर्म में अचीव हो इतना ज़्यादा कन्विक्शन मुझे है नहीं, तो आपको एटलीस्ट मिड टर्म तक के लिए वेट करना पड़ेगा, तभी आपको Coal India का शेयर सिक्स हंड्रेड रुपीज़ तक के लेवल्स दिखाएगा। बाकी अब जरूर से कंपनी के शेयर पे आपकी नजर बना के रखिएगा और आपकी वॉच लिस्ट के अंदर में जरूर से ऐड कर लीजिएगा। अब आ जाते हैं, बात कर लेते हैं यहाँ पे हमारे अगले एंड लास्ट अपडेट की। तो कंपनी का नाम है IOC, Indian Oil Corporation. IOC का जो शेयर है आज के ट्रेडिंग सेशन में लगभग हमें डेढ़ परसेंट की तेजी दिखाता देखने को मिला और वन हंड्रेड सिक्सटी फाइव रुपीज के ऊपर में क्लोज हुआ। अब Indian Oil की तरफ से भी एक काफी बड़ी और एक पॉजिटिव अपडेट ही निकल करके आ रही है। बेसिकली यहाँ पे again Motilal Oswal financial services करके एक काफी जाना माना ब्रोकरेज फर्म है एंड मोतीलाल ओसवाल ने जो है Indian Oil कॉर्पोरेशन के शेयर पे भी बुलिशनेस दिखाते हुए बाइंग रिकमेंडेशन शेयर करी है और जो टारगेट प्राइस दिया है वन हंड्रेड नाइंटी फाइव रुपीज का दिया है। लगभग वन सिक्सटी फाइव रुपीज से लेके वन नाइंटी फाइव रुपीज तक की एक जो रैली है मोतीलाल ओसवाल एक्सपेक्ट करके चल रहा है Indian Oil कॉर्पोरेशन के शेयर के ऊपर में। अब अगर हम लोग Indian Oil की एज अ कंपनी बात करें, देखिए फंडामेंटली फाइनेंशियली Indian Oil भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। ये भी एक पीएसयू यूनिट है जिसके चलते गवर्नमेंट का सपोर्ट और इन्वेस्टर्स का जो ट्रस्ट है वो कंपनी के ऊपर में बना रहता है। इसके अलावा Indian Oil कॉर्पोरेशन तो स्पेसिफिकली आने वाले एक से डेढ़ साल के अंदर में पूरी तरीके से ईवी के अंदर में इन्वॉल्वमेंट अपनी दिखाएगी, because कहीं ना कहीं इन लोगों का मेन फोकस है कि इंडिया के अंदर में ही लिथियम आयन बैटरीज को मैन्युफैक्चर करा जाए और अगर एक्चुअल में Indian Oil कॉर्पोरेशन ये कर लेता है, ईवी के साथ में इतना बड़ा नाम जुड़ जाता है कंपनी का, तो डेफिनेटली वैल्यूएशंस तो आपको बूस्ट करते देखने को मिलेंगे और एक्चुअल में लॉन्ग टर्म में Indian Oil कॉर्पोरेशन आपको काफी अच्छे रिटर्न्स बना करके दे सकता है। बाकी रही बात वन नाइंटी फाइव रुपीस के टारगेट की, तो ये अगेन आपका मिड टर्म का टारगेट बनेगा। शॉर्ट टर्म के लिए Indian Oil कॉर्पोरेशन थोड़ा सा ज़्यादा वॉलेटाइल हो सकता है, बट मिड टर्म का वन नाइंटी फाइव का टारगेट और लॉन्ग टर्म में आपको मैसिव रिटर्न्स बनते यहाँ से देखने को मिलेंगे। तो डेफिनेटली अगर आप लोग चाहें Indian Oil कॉर्पोरेशन के शेयर पे भी आपकी नज़र बना के रख सकते हैं, आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर सकते हैं। बाकी Indian Oil कॉर्पोरेशन हो गया, Coal India हो गया, इन दोनों के अलावा आपको जिस भी कंपनी के शेयर को परचेज करना हुआ ताकि यहाँ पे आपको उसके अनाउंसमेंट का बेनिफिट मिल पाए, तो उस पर्टिकुलर शेयर को आपको उसकी एक्स डेट से पहले पहले परचेज कर लेना होगा। इस वीडियो के अंदर में इतना ही रखेंगे, यही कुछ कंपनीज के शेयर्स थे जिनकी तरफ से बड़ी अपडेट्स निकल करके आ रही थी। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो को जरूर से लाइक करिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब करिएगा, because ऐसे वीडियोस मैं आप लोगों के लिए डेली बेसिस पे लेकर के आता रहता हूं। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.